सोदर के हा सोघर के हा जित बै सरव समाले वाजे नादने कसंखा के ते वावन हारे के ते राग परिशों कयन के ते गावन हारे गावे तोनु पाउन पाणी बै संतर गावे राजा धर्म दुआरे गावें चित गुबत लिख जाने लिख लिख धर्म विचारे गावें सर बर्मा देवी सोहन सदा सवारे गावें इन इंदासन बैठे देवते आंदर नाले गावें सिद समाधी अंदर गावन साद विचारे गावन जती सती संतोखी गावें वीर करारे गावन पंडिते पड़न रखी सर जुग जुग वेदा नाले गावें मोहनिया मन मोहन सुरगा मच पयाले गावन रतन उपाये तेरे अडशठ तीरत नाले गावें जोद महाबल सुरा गावें खानी चारे गावें खंड मंडल वर भंडा करकर रखे धारे से तुद नू गावें जो तुद भावन रते तेरे भगतर साले होर के ते गावन से में चितना यावन नान क्या विचारे सोई सोई सदा सच साहिब साचा साची नाई है भी होसी जाय न जासी रचना जिन रचाई रंगी रंगी भाती कर कर जिन सी माया जिन उपाई कर कर वे खै किताया अपना जिमतिस दीवड आई जो तिस भावे सोई करसी हुक्म न करना जाई सोपात साहो साहां पात साहबे नानिक रैन रजाई सोदर ऐसा मुखवाक है जगद गुरु बावे साहब श्री गुरु नानिक देवजी महराईदा कि ए गुरु गर्ण साहब जी महराईदे जित्वे जब जी साहब दे अंदर आया है रहरास साहब देंदर भी है और आसाराद देंदर भी बकैदा गुरु नानिक देवजी महराईदे उचारन की तर जब जी साब दे अंदर सोदर दी पौड़ी सब तों वड़ी पौड़ी है सोदर तो मुराद ओ दर ओ केंदरी अरस्थान ओ मरकज जित्थे बैठ के अकाल पुरुक सारे जीमा दी संभाल कर दै देख रेक कर दै इस तरह दे मुखवाग साहिब श्री गुर्णान अक्तेव जी महराई दे रामकली राग दे अंदर भी आयने जित्थे आप फर्मान कर देने जित दर वसें कवन दर कहिए दरां भीतर दर कवन ले हे अकाल पुरुक जिस दर देच तेरा वासा है जिस घर देच तेरा वासा है वो घर किते है वो दर किते है ते दरवाजियां दे अंदर एजड़ा बहु गुपत ते छुपे आया अंदर उनी दरवाजा है इस तक कौन पहुँचे है जिस दर नू लबदा लबदा मैं उदासी हो गया उपराम हो गया जिस दर कारण फिरां उदासी सोदर कोई आए कहे जिस दर नू लबदा लबदा मैं उदासी हो गया उपराम हो गया कोई में नू आ के दसे ओ दर किते है ओ घर किते है और एगल सपश्ट है कि उपराम होए बिना उस दरदी भाल करने बहुत होखी है दो दर ने एक दर ऐसा है जो संसार दी तरफ खुलदा है एक दर ऐसा है जो निरंकार दी तरफ खुलदा है अक्सर जितने चिर तक मनुक संसार दे दर तो उकताया नहीं उपराम नहीं होया सोदर उस अकाल पुर्ख दे दर दी खोज उस मनुक दे अंदर पैदा ही नहीं हो सकदी सत संग दा मतलब इतना है गुर्मानी दे पाठ पटन दा मतलब इतना है कि जगत दे दरदा पता चल जाए जगत जो एक घर है इस दी असलियत दा पता चल जाए और मनुख उप्राम हो जाए उप्राम होया मनुख इस गल्दा सुबूत है कि जगत दे छुन उसनों ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा जिस नाल उस दी त्रिप्ती हो सके उदी पूर्ती हो सके ओ उप्राम है एक ते ओ उप्राम है जो जगदे विच ही अपनी पूर्ती करना चांद है और हो नहीं रही तो उप्राम है एक ओ है जिन्नों समझ आ गई है कि जगत देच मेरी त्रिप्ती होई नहीं सकती लहाजा ओ उपराम है और एजड़ी उपरामता है ए तंदुरुस्त उपरामता है ऐसी उपरामता करके ही भगताने, संत जनाने प्रमातमादा दर लबेया प्रमातमादा घर लबेया क्योंके उन्हानों ए जीवन ए संसार व्यर्थ दिखाई दिता ए देच त्रिप्ती होनी कठन दिखाई दिती तो उन्हाने उस दर दी उस घर दी उस जीवन दी तलाश अरंब कर दिती जिस देच त्रिप्ती ही त्रिप्ती है परम अनन्द है तो साहिब श्री गुरुनानिक देव जी माराइज दी ये सौधर दी उचारन कीती हुई ए पौड़ी जी दी प्रथम पंगती स्वालिया पंगती है सो दर के हाँ सो घर के हाँ जित बैसर समाले हे अकाल पुरुक जिस दर ते बैठके जिस घर देच रहके तुम तमाम जगदे जी मां दी संभाल कर रहे हैं ओ दर कैसा है और ओ घर के थे है और कैसा है सवाल बहुत आहम है बहुत वड़ा है ते जितना वड़ा सवाल होए उतना ही वड़ा जवाब होंदा है जितना सुक्षम सवाल होए उतना ही सुक्षम जवाब होंदा है जितना मोटा सवाल होए उतना ही मोटा जवाब होंदा है तो एह सवाल बड़ा बारीक है बड़ा सूक्षम है बहुत गैरा है और इस सवाल दा जवाब मोटी बुद्धी वाले आवास्ते देना अतियंत कठन है जगद गुरु बाबा आप ही इस सवाल दा जवाब देने सवाल वाकई एह जगद दा है ओधर कैसा है ओघर कैसा है जिते बैठके है जीवन दाते तू तमाम जगदे जीवादी पालना कर रहे हैं देख रेख कर रहे हैं तो हूँ उस दरदा जिस धंग नाल गुरु नानक देवजी महराज ने चित्रन कीता है नक्षा किचे है उबाके दी तमाम पंक्तियां दिच सद्गुरु देवजी महराज इस धंग नाल वर्नन कर देने वाजे नाद अनेक असंखां केते वावन हारे गुरु नानक देवजी महराज उस दरदी महमा नाद तो अरंब कर देने शबत तो अरंब कर देने माराज किनन अनेकां तरां दे नाद उस दे दरते वज रहने और अनेकां ही ओ वामन हारे ने साजन दे ने वजामन वाले ने जो उस तरां तरां दे नाद नो प्रगड कर रहने हे प्रभू ए तेरे घर दी ए तेरे दर दी एक महान शोबा है मेहमा है भामे आजे जगत दे अनेक सारे शरधालुआ नो इस गल्दा बोध नहीं कि जद सनातन मंदर दिछ प्रवेश करीद है तो घंटा वजा के घड़याल वजा के अंदर प्रवेश करीद है प्राचीन दिशी मुनिया अने ये मर्यादा क्यों जोड़ी कि मंदर दिछ प्रवेश तों पहले घड़याल वजाओ घंटा वजाओ दरसल एस गल्द सूचना है संकेत है इशारे नाल समझाया गया कि प्रमात्मा तक पहुँचना उस दा ही नसीब होवेगा जिदे कुल नाद है जिदे कुल शब्द है जिदे कुल धुन है तो घड़याल वजाके घंटे वजाके मंदर दिछ प्रवेश करन दा मतलब इतना इसी ऐ बंदे प्रमात्मा तक तू पहुँच सकेंगा गुंजार करके धुन नू अलाब के नादनू अलाब के जप करके और जप ऐसा के उदेच गुंजार होगे उदेच धुन पैदा होगे फिर मंदरा दे गुंबद बनाएगे मैज इस वास्ते के उत्थे आवाज गुंजे और ऐसी आवाज जो गुंजार पाके मुड़के कन्ना देच सुरूली होके वापस आवे उदे नाल मन दी कागरता छेती हों दीए ते मन परमातमा दे मंदर देच छेती परवेश करदा है इस वास्ते साहिबे श्रीक उनानक देवजी महाराज फिर्मान कर रहेने के उस दर्दी महमा नाद है अनेका तराँ दे साजिन दे अनेका तराँ दे वावन हारे तराँ तराँ दे नाद नू छेड के और धुना नू जनम दे रहने हे अकाल पुरुख ये तेरे दर्दी सोब है भाव नाद दी धुन वजावन वाले ये तेरी महान शोबाने तेरी महान मैं माने वाजे नाद अनेक असंखा के ते वामन हारे के तेरी महान शोबाने